हम बात करते हैं कि मिनिमाइज करना पड़ेगा कॉस्टिंग को, अपने ऑपरेशनल कॉस्ट को अगर मैक्सिमाइज करना है, मिनिमाइज अगर करना है, उसके लिए आपको इतनी चीजों को समझना पड़ेगा। मैन वर्सेस मशीन, उसके बाद है self versus outsource, physical versus digital, temporary versus permanent और short term versus long term. इसका मतलब क्या है कि कभी भी आपको अपना कॉस्टिंग जो है वो अगर आपको कम करना है तो आपको समझना पड़ेगा सबसे पहला मैन्युअली कितना काम हो रहा है, वही काम मैं मशीन से कितना कर सकता हूं। सेकंड, आपको देखना पड़ेगा कि जो खुद कर रहे हैं क्या वो आउटसोर्स हो सकता है। आज दुनिया की सबसे बड़ी-बड़ी कंपनियां जो भी है वो सारी प्रोडक्ट खुद बनाती नहीं है। फॉर एग्जाम्पल एप्पल, कितने लोगों को पता है कि एप्पल कंपनी एप्पल फोन बनाती ही नहीं है? बढ़िया। जितनी भी बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं जिनकी प्रोडक्ट अव्वल लेवल की है, वो खुद वो प्रोडक्ट को बिल्ड ही नहीं करती है। वो क्या करती है, एक ही प्रोडक्ट के 10 पार्ट बना देती है, उसको डिवाइड कर देती है। उस 10 पार्ट में से देखती है कि ये पार्ट बनाने की मास्टरी किसकी है, उसको ढूंढो, उसको पकड़ो, उसको वो काम दे दो। तो सब 10 लोग ऐसे होते हैं जिनके वो पार्ट बनाने में मास्टरी होती है, तो उनकी एक्चुअल प्रोडक्ट मास्टरपीस बन जाता है। फिर उसी का मार्केटिंग और ब्रांडिंग वो खुद करेंगे और उसको मार्केट में बेचेंगे और उसी से वो अपने business को ग्रो कर लेंगे। तो कई बार हमारी जो ये सोच होती है ना कि सब मैं खुद करूं, उसमें से बाहर आ जाओ। आपके पास ऐसे लोग मार्केट में अवेलेबल है जो आपसे भी बेहतर चीजों को बना सकते हैं, तो बनाने में टाइम क्यों निकाले, खाली बेचने में टाइम निकालो। क्योंकि यहां पर बहुत सारी कंपनियों में मैंने खुद विजिट किया है, उनकी मास्टरी बनाने की है, बेचने की नहीं है। तो आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है, आप बेचने में मास्टर हो जाओ। और ऐसी कंपनी आज राजकोट में खड़ी है जो खाली बेचने का काम करती है और 100-200 करोड़ का व्यापार करती है, जो बनाती कुछ नहीं है, खाली ट्रेडिंग करती है। तो ये भी आप कर सकते हो। फिर होता है फिजिकल वर्सेस डिजिटल। आज वो जमाना चला गया पैम्पलेट बांटने का, आज वो जमाना चला गया जो बेसिक तरीके से हम मार्केटिंग और वो चीज करते हैं। आज जमाना हो गया है डिजिटल का, सबके पास मोबाइल है, सब लोग मोबाइल देखते हैं, तो उस मोबाइल के ऊपर हमें अवेलेबल हो जाना है और वो सस्ता है डिजिटल। फिर हमें देखना है टेम्पररी वर्सेस परमानेंट। कुछ चीजें हम टेम्पररी बेस करते हैं और टेम्पररी बेस के अंदर हमारे डिसीजन और बजट भी कैसे होते हैं, टेम्पररी होते हैं। परमानेंट कर दो। तो परमानेंट करने का मतलब क्या है, आपकी जो ऑफिस है, एक एग्जांपल से आपको क्लियर करता हूं, आपकी ऑफिस है वो टेम्पररी है या परमानेंट है?
कुछ लोगों के लिए अभी भी टेम्पररी है और कुछ लोगों के लिए परमानेंट है। अगर उस कंपनी को आप 100 साल तक चलाने वाले हो तो ऐसी एक ऑफिस बना लो या ऐसी एक ऑफिस खरीद लो जिसके अंदर आपको जो चाहिए ना वो सारी चीजें आप डाल दो। वन टाइम इन्वेस्टमेंट रहेगा, वन टाइम आपको सारी चीजें करनी रहेगी, उसका यूजेस जो है वो लाइफ टाइम आपको मिल सकता है। आपके business के अकॉर्डिंग ये चीज आपको बता रहा हूं, जिसको ये लागू होता है उसके लिए। वहां पर टेम्पररी मत करो, परमानेंट करो चीजों को। और लास्ट में यहां पर बताया गया है short term versus long term. दो तरीके के डिसीजन आपको लेने होते हैं, शॉर्ट टाइम के लिए और दूसरे लॉन्ग टाइम के लिए। तो आपके डिसीजन आपकी कंपनी के प्लानिंग के अकॉर्डिंग होना चाहिए कि कुछ चीजें हम शॉर्ट टाइम में चलाएंगे और कुछ चीजों को हम लॉन्ग टाइम के लिए चलाएंगे, और दोनों चीजों को साथ में चलाना है। Clear? Hello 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 hello. अब हम बात करेंगे सात ऐसी चीजें जो एक बिजनेसमैन को अपने business को डेवलप करने के लिए अपने अंदर डेवलप करने की जरूरत है, जो फाइनेंस को डेवलप करने में उनको हेल्प करे। तो वो सात चीजें क्या है, जिसमें सबसे पहला है pay yourself team on time. अपने आप को टाइम पर देना शुरू करो, आपकी सैलरी फिक्स होनी चाहिए, अपने लोगों को टाइम पर देना फिक्स करो, उनका फिक्स होना चाहिए। कितने लोगों के हाथ में जब बिल आता है तो वो पहले डेट देखता है कि इसकी आखिरी तारीख कौन सी है, फिर वो पे करते हैं। तो ये आदत आज से बदल दो, क्योंकि this next वाला यही आएगा। ऑलवेज क्लियर करो आपके ड्यू बिल सारे टाइम पर, क्योंकि हमें आदत हो गई है बिजली कटने वाली होगी ना तब हम बिल भरते हैं। इसमें से बाहर आ जाओ। जैसे ही आपके हाथ में बिल आए और अकाउंट में अमाउंट हो, उसी टाइम पर उसको खत्म कर दो। ये वाली आदत बनाओ। क्लियर? क्योंकि जितने ड्यूज आपके बढ़ते जाएंगे वो कल उठ के आपकी लायबिलिटी बढ़ा देंगे। तो उस लायबिलिटी को बढ़ा ना करके छोटे लेवल पर ही उसको खत्म करो। कई लोगों के पास वेंडर और सप्लायर के बिल इकट्ठा होते हैं, जमा होते हैं, और हम सोचते हैं कि ये महीने नहीं अगले महीने, अगले महीने नहीं अगले महीने, अगले महीने नहीं अगले महीने, और साल हो जाता है और एक बड़ा पहाड़ आपके सामने खड़ा हो जाता है कि अब इसको आपको जीतना पड़ेगा। तो बेटर क्या है, उसको महीने महीने में खत्म करो।
क्लियर हो रहा है? नहीं तो वही चीजों की लायबिलिटी आपकी बढ़ती जाएगी और वही चीज आपको business में परेशानी करेगी, आपका पूरा प्रॉफिट लेकर चली जाएगी। उसको वैसा मत करो, मंथली क्लियर करते जाओ। फिर आपको क्या करना है, तीसरी चीज, री इन्वेस्ट योर प्रॉफिट। जितना भी धंधे में से पैसा आ रहा है उसको फिर से धंधे में लगाओ। और फिर से धंधे में क्यों लगाओ? क्योंकि आपका धंधा जितना रिटर्न आपको दे सकता है उतना रिटर्न मार्केट में और कोई नहीं दे सकता है। आपका business आपका सबसे बड़ा एसेट्स है, उसके ऊपर आपको फिर से पैसा लगाना है। फिर आगे आपको आदत ये डालनी है, क्रिएट इमरजेंसी फंड। छह महीना साल भर के लिए इमरजेंसी फंड आपके पास होना चाहिए, कभी भी आपको उसकी जरूरत पड़ सकती है। क्लियर? फिर आपको ये चीज समझनी पड़ेगी, पांचवी चीज, कि आपको कभी भी कोई भी चीजों को करना है तो प्लानिंग के साथ करना है और सस्टेन होने के बाद करना है। कई लोगों का मैंने ये देखा हुआ है business के अंदर, अभी तो एक पैर जमा नहीं है, दूसरा हवा में, और उतना उनके अंदर उत्सुकता होती है कि दोनों हवा में, दोनों हवा में होते। मतलब एक धंधा तो अभी सेट हुआ नहीं, एक दुकान तो अभी चली नहीं, एक दुकान को तो अभी बनाया नहीं है, उसी के पहले दूसरे दो तीन डाल दिए। फिर क्या हुआ, ये भी नहीं संभला, वो भी नहीं संभला, नहीं इधर के नहीं उधर के, किधर के नहीं रहते। तो ये नहीं होना चाहिए। पहले एक business को सस्टेन होने दो, फिर डेवलपमेंट करो। क्लियर? फिर आपको ये चीज समझ रहेगी कि कभी भी ऑलवेज कंट्रोल करो आपका ऑपरेशनल कॉस्ट। कई लोग business इस तरीके से करते हैं, सेल बढ़ाएंगे तो प्रॉफिट बढ़ेगा, सेल्स बढ़ाएंगे तो प्रॉफिट बढ़ेगा। रिटेल वाले जितने भी हैं ना, उनको मैं बता देना चाहता हूं, सेल बढ़ाने से आपका प्रॉफिट नहीं बढ़ता है, परचेसिंग आपकी कितनी मास्टरी है ना, वो आपका प्रॉफिट बढ़ाता है। खरीदी कितनी डाउन में कर रहे हो, वहां से आपका धंधा बढ़ेगा। तो ये बाकी business को भी लागू पड़ता है। अगर आपकी परचेसिंग कॉस्ट अगर आपने कम से कम कर ली तो आप तो उस अमाउंट के अंदर बेचोगे, यहां से भी कमाओगे वहां से भी कमाओगे, दोनों जगह से फायदा होगा। तो वेंडर सप्लायर बढ़ाओ, एक ही जगह एक ही बंदे के साथ पूरी जिंदगी मत रह जाओ। आज बड़ी-बड़ी कंपनियां होती है, वो ओपन इन्विटेशन देती है और दाव लगाती है, बोलती है इतने अमाउंट में अगर आप बना के दोगे तो आपसे business करेंगे, नहीं तो किसी और को, वो रिलेशन पर नहीं रहते। फिर सातवीं चीज आपको करनी है, setup a good financial habit. कौन सी कौन सी है? पहला क्या है?
दूसरा क्या है? तीसरा क्या है? उसके बाद वाला क्या है? उसके बाद और उसके बाद। क्लियर? इतनी चीजें आपको करनी रहेगी अगर आपको अच्छी तरीके से अपने फाइनेंस को मैनेज करना है तो। सात चीजें यहां पर मैंने आप लोगों के साथ डिस्कशन की जो एक फाइनेंस को बेहतर ढंग से मैनेज कर सकता है। क्लियर है ये सातों के सात चीजें? डन। अब यहां पर एक्टिविटीज नंबर 24 रहेगा और पेज नंबर रहेगा 76, जिसको एच डब्ल्यू के अंदर आपको करना है।